हेलो बच्चों बच्चों इससे पहली वीडियो में हमने बात की थी convex set की। आज हम convex hull की बात करेंगे। convex hull क्या होता है, लेकिन पीछे पिछली वीडियो में जो हमने convex set की बात की थी उसे थोड़ा सा हल्का सा रिवाइज कर लेते हैं। देखिए मैंने क्या कहा था कि अगर किसी सेट के अंदर कोई भी दो पॉइंट पकड़ें, उनको एक लाइन सेगमेंट से जोड़ें, तो वो लाइन सेगमेंट उसी सेट के अंदर रहना चाहिए, बाहर नहीं जाना चाहिए। तो ऐसे सेट को हम convex set कहते हैं। जैसा कि हमने example भी लिया था, मान लीजिए हमें एक पॉइंट ये दिया गया, एक पॉइंट ये दिया गया, एक पॉइंट ये दिया गया। मैंने इन तीनों को मिला के एक ट्रायंगल बना लिया, ये बना लिया ट्रायंगल। हमसे पूछा जाता है कि बताइए वे पॉइंट लेने हैं जो इस सर्किल के अंदर हैं और इसके इन लाइनों के ऊपर हैं, तो क्या ये सेट convex set है? तो सोचिए, इस सेट के अंदर कोई भी दो पॉइंट तुम पकड़ोगे, कहीं भी लीजिए, एक बाउंड्री पे यहां ले लीजिए, एक यहां अंदर ले लीजिए, उन्हें मिलाइए तो जो लाइन सेगमेंट बनेगा, क्या वो लाइन सेगमेंट इस ट्रायंगल से बाहर निकल गया? नहीं निकला ना। कोई भी पॉइंट पॉइंट पकड़िए, एक ऊपर यहां पकड़िए, यहां पकड़िए, तो, तो मिलाइए, अंदर ही रहेगा। तो ये convex set है। अब इसके extreme point क्या होते हैं? extreme point वे पॉइंट कहलाते हैं जो किसी लाइन सेगमेंट पर ना आ रहे हो। जैसा कि एक ये कॉर्नर पॉइंट, ये extreme point है, क्योंकि ये किन्हीं भी दो पॉइंटों को जोड़ने वाले लाइन सेगमेंट पर नहीं आएगा। लेकिन जोड़ने कौन से हैं? इस सेट के ही दो पॉइंट पर जोड़ने। मान लीजिए एक पॉइंट किसने बच्चे ने यहां पकड़ा, एक यहां पकड़ा, लाइन सेगमेंट ये हुआ, तो इस लाइन सेगमेंट पर ए नहीं आया। तो क्या ऐसा कोई लाइन सेगमेंट बनाया जा सकता है जिस पर ए आ जाए? कभी नहीं बन सकता। किसी बच्चे ने यहां पॉइंट पकड़ा, यहां पॉइंट पकड़ा, तो ये उस लाइन सेगमेंट पर आएगा ही नहीं। तो तुम ऐसा कोई लाइन सेगमेंट बना ही नहीं सकते जिस पर ए आ जाए। तो ए extreme point है, ये इसका extreme point है, ये इसका extreme point है। तो ट्रायंगल के तीन extreme point होते हैं। अगर हम बात करने लगे ये वाला पॉइंट क्यों नहीं है extreme point, ये वाला पॉइंट, क्योंकि एक पॉइंट किसी बच्चे ने इधर लिया, एक इधर लिया, इनको लाइन सेगमेंट जोड़ा तो ये इसको ऊपर आ जाएगा। तो ऐसा पॉइंट जो लाइन सेगमेंट पर ना आए वो extreme point कहलाता है।
जैसे कि मान लीजिए किसी बच्चे ने दो पॉइंट दिए और तुमसे कहा इन दोनों को एक लाइन सेगमेंट से जोड़िए, ये जोड़ दिया, तो क्या ये भी एक convex set है? तो लाइन सेगमेंट हमेशा ही convex set होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें भी convex set की डेफिनेशन सेटिस्फाई हो रही है। इस लाइन सेगमेंट के ऊपर कोई भी दो पॉइंट पकड़िए, एक यहाँ पकड़ा एक यहाँ पकड़ा, और जो तुम लाइन सेगमेंट बनाओगे तो वो भी इसी लाइन सेगमेंट के ऊपर आएगा। डेफिनेशन यही तो है, कोई भी दो पॉइंट पकड़िए उनको जोड़िए लाइन सेगमेंट के द्वारा, और लाइन सेगमेंट उसी सेट के अंदर आना चाहिए। किसी बच्चे ने एक पॉइंट यहाँ पकड़ा, एक पॉइंट यहाँ पकड़ा, जोड़ा, तो तब भी लाइन सेगमेंट इसी के ऊपर है। तो दो पॉइंटों को जोड़ने वाला लाइन सेगमेंट भी एक convex set ही होता है। सर्किल ले लीजिए, ये सर्किल ड्रॉ करा हमने, ये पॉइंट लिया हमने, अंदर वाले पॉइंट और बाउंड्री वाले पॉइंट, तो ये एक convex set है, क्योंकि इसके कहीं भी दो पॉइंट पकड़िए जोड़िए, लाइन सेगमेंट इसके ही अंदर रहेगा। अब बात उठती है कॉन्वेक्स हल क्या चीज होती है। देखिए डेफिनेशन कहती है कोई भी सेट पकड़िए एक्स, कोई भी सेट एक्स लीजिए, चाहे वो एन डायमेंशन लीजिए या टू डी में लीजिए, लेकिन वो सेट जरूरी नहीं है कि convex set हो, कोई भी सेट एक्स हो, हर सेट का कॉन्वेक्स हल निकाला जा सकता है, लेकिन वो पॉइंटों का सेट होना चाहिए बस। क्या कहा गया, convex hull of a set X is the smallest convex set, सबसे छोटा convex set होता है कंटेनिंग एक्स, जिसके अंदर एक्स कंटेन कर जाए। कहा गया संकेत ये होगा, या तो एक्स सीक्वेंस वाले एक्स से दिखाओगे संकेत, या सी एक्स लिख के दिखाओगे। मान लीजिए एक मिनट के लिए किसी बच्चे, एक एग्जांपल आई ये कि भाई एक सेट है उसमें केवल दो पॉइंट हैं, वन टू, इस पॉइंट का नाम रख रहा हूं मैं एक्स वन और दूसरा पॉइंट है X two equal to two three. ये दो पॉइंटों का सेट है, केवल दो पॉइंटों का सेट। क्या ये convex set है? दो पॉइंटों का सेट क्या convex set होगा? मान लीजिए ये हमारी वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस है, एक मिनट के लिए, और ये वाला पॉइंट हमारा वन टू यहां पर है, वन टू, और यहां पर है टू थ्री, ये रहा टू थ्री। तो क्या ये दोनों पॉइंट मिला के convex set बनाते हैं? नहीं, बना नहीं सकते, क्योंकि दो ही तो पॉइंट है केवल। convex set का मतलब क्या होता है कि यदि हम इस सेट के एक्स सेट के दो पॉइंट लें, उन्हें जोड़ें, तो लाइन सेगमेंट उसी सेट में आना चाहिए। तो यदि मैं इन दोनों को जोड़ दूं, क्योंकि दो ही तो पॉइंट है इसमें, और लाइन सेगमेंट बन गया, तो क्या ये लाइन सेगमेंट जो बना पूरा पूरा क्या एक्स के अंदर आ गया? नहीं, एक्स में तो केवल दो ही पॉइंट है, और इस लाइन सेगमेंट में कितने पॉइंट हो गए? इनफाइनाइट। तो ये सेट कॉन्वेक्स नहीं है, इज नॉट कॉन्वेक्स. जबकि लाइन सेगमेंट जो तो खुद अपने आप एक convex set होता है, लेकिन जो एक्स दिया गया है लाइन सेगमेंट नहीं, इसमें तो केवल दो ही पॉइंट हैं। Is not convex set, ये convex set नहीं है।
लेकिन हमसे पूछे जरा तो इसका कॉन्वेक्स हल बता दीजिए। ये convex set नहीं है तो कॉन्वेक्स हल तो निकल सकता है। तो कॉन्वेक्स हल का क्या मतलब होता है? तो मैं एक ऐसा सेट लिखना है नीचे की ओर जो खुद convex set हो, लेकिन जो x के पॉइंट हैं वो उस सेट के अंदर आते हो और वो सबसे छोटा भी हो। मैंने एक सेट लिखा, मान लीजिए A, और मैंने सेट वो ऐसा बनाया इस टाइप का, ए इस टाइप का, ये बना दिया, मतलब एक स्क्वायर ले लिया जिसके अंदर ये दोनों पॉइंट आ रहे हैं, दोनों पॉइंट आ रहे हैं। सपोज करिए मैंने यहां से, या एक मिनट के लिए मैं थोड़ा चेंज कर देता हूं हल्का सा, मान लीजिए मैंने ऐसा लिया स्क्वायर, एक मिनट, ये हमारा एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है और यहां तक का लिया मैंने स्क्वायर, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट के ये सारे पॉइंट लिए, और यहां पे डाल दिया मैंने फाइव तक लिए मैंने एक्स इक्वल टू फाइव, और ऊपर ऊपर भी लिख दिया मैंने वाई इक्वल टू फाइव तक के, ये सारे पॉइंटों का सेट लिया ए। तो ए के अंदर मैंने पॉइंट लिए हैं वे पॉइंट जिनमें x की वैल्यू जीरो जीरो से बड़ी फाइव फाइव से कम रहेगी और y की वैल्यू भी जीरो जीरो से बड़ी और फाइव फाइव से कम रहेगी। तो देखिए ये क्या convex set है? हाँ ये convex set है, क्योंकि इसके कोई भी दो पॉइंट पकड़िए उन्हें जोड़िए, इसी सेट के अंदर रहेंगे, तो एक convex set है। और ध्यान से देखिए x इसके अंदर कंटेन भी कर रहा है, जो x के पॉइंट हैं सारे के सारे a के अंदर ही हैं, x में है ही कितने, दो ही तो पॉइंट है, और यो a तो बहुत बड़ा है, तो a convex set है और x इसमें कंटेन भी कर रहा है। तो क्या a x का कॉन्वेक्स हल हुआ? नहीं, कॉन्वेक्स हल होता है सबसे छोटा convex set. यदि किसी बच्चे ने इससे भी छोटा convex set बना दिया तो इसका मतलब वो कॉन्वेक्स हल हो जाएगा। सबसे छोटा convex set बनाना है। एक बच्चों को पता है कि यदि मान लीजिए मैं यहां से एक्स एक्सिस के पहले एक लाइन ड्रॉ कर दूं और एक कर दूं यहां पर लाइन ड्रॉ वाई एक्सिस के पैरेलल, तो ये डिस्टेंस कितनी बैठेगी, यहां पर है एक्स की वैल्यू वन और यहां पर एक्स की वैल्यू टू है, तो ये डिस्टेंस वन बैठी। वाई की डिस्टेंस चेक करिए, यहां पर वाई की ऊंचाई जो है ये टू है और यहां पर थ्री है, ए ये, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये वन हो जाएगी। तो किसी बच्चे ने ये वाला स्क्वायर बना दिया, ये वाला स्क्वायर, ये वाला, ये वाला, बी सेट बना दिया एक नया। कैसे पॉइंट लिए उसके अंदर, उसके अंदर पॉइंट लिए हैं यहां से लेकर यहां तक के। कहने का मतलब x की वैल्यू यहां वन है, यहां टू हो गई, x की वैल्यू वन वन से बड़ी लेकिन टू टू से कम, और y की वैल्यू ले लिया उसने कहां से कहां तक, यहां से y की वैल्यू यहां पे टू है और ऊपर जाकर थ्री है, तो टू टू से बड़ी लेकिन थ्री थ्री से कम, ये तो ये भी एक convex set है, इज convex set. और ऐसा convex set है जिसके अंदर x कंटेन करेगा, ये रहा, इसके अंदर x कंटेन कर जाएगा, x कंटेन करेगा b के अंदर, चेक कर लीजिए।
अब बात उठती है तो फिर इसमें से कॉन्वेक्स हल कौन सा है? ए कॉन्वेक्स हल है या बी कॉन्वेक्स हल है? नहीं, जो सबसे छोटा होगा। क्या इससे भी छोटा ढूंढा जा सकता है? हाँ, इससे भी छोटा ढूंढा जा सकता है। देखो मैं ढूंढ के दिखाता हूं। इससे छोटा तुम इन दोनों पॉइंटों को जोड़कर केवल एक लाइन सेगमेंट जो बना दीजिए, इन दोनों पॉइंटों को जोड़कर एक लाइन सेगमेंट जो बना दीजिए, लाइन सेगमेंट भी तो एक convex set होता है, ये वाला, ये जो नीला वाला है ये सारा, ये लाइन सेगमेंट बना दीजिए। लाइन सेगमेंट हमेशा convex set होता है, तो ये सबसे छोटा convex set है नीले वाला, और इसमें ये दोनों पॉइंट कंटेन भी कर रहे हैं। तो हम यहां कहेंगे जो लाइन सेगमेंट है जो x1 और x2 को जोड़ रहा है वो सबसे छोटा convex set है। तो मैं यहां पे लिख रहा हूं line segment joining x1 and x2 is the smallest convex set, सबसे छोटा convex set है कंटेनिंग x, जो x को कंटेन भी करता है, क्योंकि x में दो ही तो एलिमेंट है, x1 x2, और वो उसके अंदर भी है। तो यहां से मैंने तुम्हें तीन बताए हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे सेट बना रखते हैं जो convex set हो और जिनमें ये दोनों पॉइंट आ भी रहे हों। इससे बड़ा और बना लीजिए, बहुत बड़े बन जाएंगे। सर्किल बना लीजिए बहुत बड़े बहुत बड़े, जिसके अंदर ये दोनों पॉइंट आ जाएंगे। लेकिन हमें सबसे छोटा ढूंढना है, तो सबसे छोटा बेटा लाइन सेगमेंट। तो इस x का जो कॉन्वेक्स हल हुआ वो लाइन सेगमेंट हुआ। तो हम यहीं पे ये लिखने जा रहे हैं, हेंस करके लिखेंगे, हेंस कॉन्वेक्स हल किसका, x का, वो क्या है, लाइन सेगमेंट है, क्योंकि ये ही सबसे छोटा convex set है, लाइन सेगमेंट। इसी तरह से एक एग्जांपल और देते हैं। अगर मान लीजिए किसी ने हमसे ये कहा कि भाई तीन पॉइंट हैं, एक सेट है जिसके अंदर केवल तीन पॉइंट हैं, एक्स वन वैसे ही बोल रहा हूं मैं, जीरो जीरो, दूसरा पॉइंट है वन टू या वन जीरो कह लीजिए, तीसरा पॉइंट है, आसान से ले लेता हूं मैं, जीरो वन। ये हमने तीन पॉइंट लिए और पूछा गया इसका कॉन्वेक्स हल बताइए। इसमें तीन पॉइंट हैं, क्या ये खुद convex set है? नहीं, ये convex set नहीं है, इज नॉट convex set, ये खुद convex set नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें केवल तीन तो पॉइंट हैं। ए ये रहे, यहां ध्यान देना, ये हमने X axis Y axis draw कर दी, एक पॉइंट लिया हमने ओरिजिन जिसे कोऑर्डिनेट है जीरो जीरो, एक पॉइंट लिया हमने वन जीरो, एक्स टू यहां पर वन जीरो, दूसरा पॉइंट लिया हमने जीरो वन। ये केवल तीन पॉइंट है। तो क्या ये convex set है? convex set किसे कहते हैं कि भाई इस सेट के कोई भी दो पॉइंट पकड़िए तो एक्स वन एक्स टू पकड़ लीजिए या एक्स टू एक्स थ्री पकड़ लीजिए, दो पॉइंट पकड़िए कोई से भी, और उनको एक लाइन सेगमेंट के द्वारा मिलाइए, बनाइए, और जो लाइन सेगमेंट है वो एक्स के अंदर ही आ जाएगा। अब सोचिए जब एक्स के अंदर केवल तीन पॉइंट है और इनमें से कोई दो पॉइंट लेकर तुम लाइन सेगमेंट बनाओगे तो उस लाइन सेगमेंट में तो इनफाइनाइट पॉइंट होंगे ना, तो भला वो एक्स के अंदर ही कैसा आ जाएगा? मान लीजिए एक एक्स वन लिया और एक ये वाला पॉइंट लिया तुमने एक्स टू जो है, ये वाला पॉइंट हमारा एक्स थ्री था। अगर एक्स वन एक्स टू लें और लाइन सेगमेंट बनाएं तो इस लाइन सेगमेंट पर इतने सारे पॉइंट हैं, ये सारे पॉइंट हैं जो एक्स के अंदर नहीं हो सकते। तो एक्स खुद convex set नहीं है, लेकिन पूछा जा रहा तो इसका कॉन्वेक्स हल तो बता दीजिए। तो कॉन्वेक्स हल का मतलब होता है एक ऐसा convex set बताइए जो सबसे छोटा हो और जिसमें एक्स के तीनों पॉइंट आ जाएं। तो किसी बच्चे ने ऐसा बताया कि भाई यहां पर एक काम करो, ए, इसे आगे बढ़ाइए, इसे आगे बढ़ाइए, ये स्क्वायर ले लीजिए, ये स्क्वायर एक convex set होगा सारा, जिसमें तीनों पॉइंट आ भी गए, ये भी आ गया, ये भी आ गया, ये भी आ गया, और देखो ये convex set भी है। लेकिन सोचिए क्या ये सबसे छोटा है? किसी ने बना दिया एक सर्किल बना दिया बहुत बड़ा सा ये ऐसा, तो देखो इसके अंदर भी तीनों पॉइंट आ गए और सर्किल जो है ये convex set है। लेकिन एक बात सोचिए, किसी बच्चे ने एक काम करा, उसने तीनों को मिलाया एक ट्रायंगल से, ये बना दिया ट्रायंगल। तो ये ट्रायंगल जो है, ये ट्रायंगल सबसे छोटा convex set है जिसमें ये तीनों पॉइंट भी आ गए। तो यदि कोई पूछने लगा इसका कॉन्वेक्स हल क्या हुआ, तो इसका कॉन्वेक्स हल ये ट्रायंगल है। तो यहां लिख देंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल जिसके वर्टिसेज हैं x one, x two, x three. इसी तरह से मैं एक एग्जांपल और देता हूं। अगर मान लीजिए तुमसे कोई पूछता है कि भाई अगर चार पॉइंट दिए जाएं किसी सेट के अंदर, चार पॉइंट दिए जाएं, एक्स वन मान लीजिए जीरो जीरो ही है, एक्स टू वन जीरो है, एक्स थ्री जीरो वन है, एक्स फोर वन वन है, चार पॉइंट। ये खुद convex set नहीं है। convex set देखिए, convex set कभी भी फाइनाइट सेट नहीं होता, उसके अंदर कुछ निश्चित एलिमेंट है चार पांच छह सात, तो वो convex set नहीं हो सकता, क्योंकि शर्त ही ऐसी है। उसके कोई भी दो पॉइंट पकड़ो, एक्स वन एक्स टू दो पॉइंट पकड़े, उनका लाइन सेगमेंट भी उसके अंदर आना चाहिए। भला एक्स वन एक्स टू तो इस सेट के अंदर है, उनको जोड़ोगे लाइन सेगमेंट बनाओगे तो लाइन सेगमेंट पे इनफाइनाइट पॉइंट आ जाएंगे, वो इस सेट के अंदर कैसे हो सकते हैं?
तो ये convex set नहीं है, इज नॉट कॉन्वेक्स। लेकिन जो हमें इसका कॉन्वेक्स हल निकालना है वो convex set होना चाहिए, और वो भी सबसे छोटा convex set. तो अब मैं इन चारों पॉइंटों को दिखा लेता हूं, बस थोड़ी टाइम लगेगा। ये ड्रॉ कर दिया मैंने, ये हमारी एक्स एक्सिस हो गई, ये वाई एक्सिस हो गई। एक पॉइंट हमारा जीरो जीरो ये रहा, एक हमारा है वन जीरो ये रहा, एक हमारा यहाँ पर है जीरो वन और एक हमारा है वन वन, वो इसके सामने है, यहाँ पर ये रहा वन वन। अब बताइए सबसे छोटा convex set क्या हो सकता है? सबसे छोटा convex set ये ये स्क्वायर ही होगा। इससे बड़ा तो कितने बना लो जाए तुम, ये बना लो और इससे बड़ा स्क्वायर बना लो, सबसे छोटा ये वाला आएगा जिसके वर्टिसेज zero zero one zero one one और जीरो वन होंगे। तो ये सबसे छोटा convex set होगा जिसके अंदर x के चारों पॉइंट कंटेन करेंगे। तो इसका कॉन्वेक्स हल कोई पूछने लगा सी एक्स क्या हुआ, वो एक स्क्वायर हुआ, स्क्वायर हुआ जिसके वर्टिसेज कौन कौन से हैं, हो जो वर्टिसेज एक तो है जीरो जीरो, एक है वन जीरो, एक जीरो वन और एक है वन वन, ये इसके वर्टिसेज हो गए। अब आता है यहां पर कॉन्वेक्स, जो हल तुम निकाल रहे हो तो ध्यान रखना कॉन्वेक्स हल हमेशा ही convex set होगा, लेकिन जिस सेट का कॉन्वेक्स हल निकाला जा रहा है वो जरूरी नहीं होता convex set हो। अब कॉन्वेक्स हल को भी इन्होंने एक विशेष नाम दिया कि अगर जिस सेट का तुम कॉन्वेक्स हल निकाल रहे हो उस सेट के अंदर यदि एलिमेंट निश्चित हैं, जैसे इसमें चार एलिमेंट थे, तो जो इसका कॉन्वेक्स हल बन रहा है, जो एक स्क्वायर बन रहा है, उसको कहते हैं यहाँ convex polyhedron. तो convex polyhedron और कॉन्वेक्स हल, तो कॉन्वेक्स हल को ही convex polyhedron बोलते हैं जब x के अंदर एलिमेंटों की संख्या निश्चित हो जाती है। तो ये डेफिनेशन है यहाँ पे convex polyhedron की। ये लिखा हुआ, if the set X consist of a finite number, अगर उसके अंदर नंबर कैसे हैं, फाइनाइट हैं तो, निश्चित है तो, और उसका जो कॉन्वेक्स हल होगा वही कहलाएगा convex polyhedron. जैसे अभी हमने एग्जांपल दी थी, एक एग्जांपल दी हमने, एक्स में केवल तीन पॉइंट पकड़े ए बी सी, और कहा कॉन्वेक्स हल बताइए, एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट मान लीजिए यहाँ पर है, एक पॉइंट यहाँ पर है, तो ट्राइंगल होगा इसका कॉन्वेक्स हल, सबसे छोटा यही convex set बनेगा। तो इस कॉन्वेक्स हल को, जो इसका कॉन्वेक्स हल आया वो क्या आया, एरिया ऑफ ट्राइंगल आया, एरिया ऑफ ट्राइंगल। तो इस कॉन्वेक्स हल को ही हम बोलते हैं convex polyhedron. तो है तो कॉन्वेक्स हल ही है, लेकिन इसका नाम बता, एक चेंज कर दिया उन्होंने, polyhedron बना दिया। Polyhedron तुम जानते हो जो लाइन सेगमेंट से बना हुआ है क्लोज कर्व होता है। तो यहां पर हम कह सकते हैं इसी को बोलते हैं हम convex polyhedron. यहां लिख देता हूं मैं, since x has four points, three points, since x के अंदर केवल तीन पॉइंट्स हैं, has three points, केवल तीन पॉइंट्स हैं। So convex hull CX is also known as known as convex polyhedron. Yeah. तो जब भी किसी सेट का जिसके अंदर निश्चित एलिमेंट होंगे और उसका कॉन्वेक्स हल निकाला जाएगा तो उस कॉन्वेक्स हल को convex polyhedron कहते हैं। और देखिए एक एग्जांपल, मान लीजिए किसी ने ये कहा कि भी एक एक्स सेट है जिसके अंदर ये वाले पॉइंट है लेस देन वन या इक्वल टू वन डाल दीजिए, थोड़ा चेंज कर लेता हूं मैं हल्का सा। मैंने पॉइंट लिए यहाँ पर इक्वल टू वन वाले, समझ गए होगे तुम। मैंने सर्किल के ऊपर के पॉइंट लिए हैं बाउंड्री वाले, केवल बस ये वाले पॉइंट, ये बाउंड्री वाले। तो तुम भी जानते हो ये convex set नहीं हो सकता, क्योंकि यदि इसके कोई दो पॉइंट पकड़े जाएं तो जो लाइन सेगमेंट बनेगा वो अंदर को जाएगा और वो लाइन सेगमेंट पर बहुत सारे पॉइंट ऐसे होंगे जो इस सेट के अंदर नहीं होंगे, तो ये convex set नहीं है, इज नॉट कॉन्वेक्स। और इसके अंदर कितने एलिमेंट हैं? इनफाइनाइट एलिमेंट हैं। अब इसका कॉन्वेक्स हल कोई पूछने लगे, इसका कॉन्वेक्स हल बताइए, ऐसा सेट बनाइए जो सबसे छोटा हो लेकिन हो कॉन्वेक्स और उसमें एक्स के सारे एलिमेंट भी आ रहे हों। तो यहां पर तुम कह दोगे कि एक भाई ये ये पॉइंट तो लेने ही है सारे और वो convex set भी होना चाहिए, तो यहाँ पे x square plus y square less than equal to one कर दीजिए। तो देखिए मैंने जो डायग्राम बनाया है ये ऊपर वाला, ऊपर वाला तो बनाया है मैंने ये एक्स का, अब जो मैं ये बना रहा हूं नीचे वाला जो है ये एक मिनट के लिए जो नीचे वाले का चित्र है वो मैं नीचे लिख देता हूं। ये तो है इसका कि इसके अंदर केवल ये वाले पॉइंट है। और कोई कहने लगा इसका कॉन्वेक्स हल निकाल लो, तो इसका कॉन्वेक्स हल हुआ x y such that x square plus y square, ये पॉइंट तो लेना ही है इसके अंदर, तो इक्वल टू वन और नीचे अंदर के भी ले दिए। तो इसको कोई पूछ रहा है कॉन्वेक्स हल बताना कैसा बना ये, तो ये कॉन्वेक्स हल ऐसा बनेगा, ए ये ये वाले पॉइंट तो लेने ही हैं, ये वाले पॉइंट, ये वाले पॉइंट क्योंकि एक्स में है, लेकिन हमें convex set बनाना है तो अंदर के भी लेने पड़ेंगे, तभी तो convex set बनेगा। तो ये ऐसा सेट बन गया जो convex set भी है और इसमें एक्स के भी एलिमेंट आ गए हैं, लेकिन इसको तुम convex polyhedron नहीं बोल सकते क्योंकि एक्स के अंदर इनफाइनाइट एलिमेंट है, इसे केवल कॉन्वेक्स हल ही कहा जाएगा। तो ये कॉन्वेक्स हल है एक्स का, convex hull of x. तो ये कॉन्वेक्स हल की बात थी और convex polyhedron की बात थी। और एक दो एग्जांपल लेना चाहते हो तो मैं एग्जांपल एक और दे देता हूं। मान लीजिए एक एग्जाम्पल और देख लीजिए। अगर कोई तुमसे कहता है कि भाई एक सेट है ए, उसके अंदर ये पॉइंट लेना X square plus Y square less than equal to one, ये हम जानते हैं ये खुद convex set है, अभी ऊपर बताया था मैंने। तो कोई पूछने लगा इसका कॉन्वेक्स हल बताओ, तो इसका कॉन्वेक्स हल ये खुद हुआ, क्योंकि ये ही सबसे छोटा convex set होगा जिसके अंदर ए के सारे पॉइंट आ जाएंगे। तो इसका कॉन्वेक्स हल यही है। क्योंकि सोचिए जैसा कि मान लीजिए यहाँ सेंटर है जीरो जीरो, रेडियस वन है, तो ए के अंदर कौन कौन से पॉइंट है, अंदर के भी हैं, बाउंड्री के भी हैं, ये रे, तो ये खुद एक convex set है। तो यदि कोई सेट खुद convex set हो तो समझ जाइए वो सबसे छोटा खुद ही अपने आप ही convex set है। तो यदि कोई convex set है तो उसका कॉन्वेक्स हल वो खुद होगा, इस बात को ध्यान रखना। अब सोचो इससे बड़ा तो मैं बहुत सारे बना सकता हूं, इससे बड़ा ये रहा, ये convex set जिसके अंदर ए के सारे एलिमेंट आ गए, इससे बड़ा और बन जाएगा, ये बन जाएगा convex set. लेकिन सबसे छोटा कौन होगा, ये खुद होगा। तो जब भी कोई convex set, यदि कोई सेट खुद convex set है तो उसका कॉन्वेक्स हल वो अपने आप होता है, क्योंकि वो सबसे छोटा बनेगा। तो ये मैंने तुम्हें बताया कॉन्वेक्स हल के बारे में। और भी वैसे तो एग्जाम्पल दी रखती हैं, लेकिन फिलहाल आज इतना ही रखिए। अगले वीडियो हम दूसरे और टॉपिक की बात करेंगे, क्योंकि कुछ एग्जाम्पल्स हैं उन्हें प्रूफ करेंगे कि वे convex set को पहचानेंगे कैसा। ये तो हमने इसकी डेफिनेशन दी है, बेसिक कॉन्सेप्ट बताया, लेकिन क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं वो हम बाद में बात करेंगे। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you.